नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel doctor Ajay Singh Baghela में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या गर्भवती महिलाओं को संतरा खाना चाहिए और खाने के क्या फायदे हैं और क्या सही समय है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर ऑन करें ताकि हेल्थ से जुड़े सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान संतरे का सेवन करना गर्भवती मां और शिशु दोनों की सेहत के लिए बेहद फायदेमंद होता है। प्रेगनेंसी में गर्भवती महिला को अपने खान पान पर अधिक ध्यान देने की जरूरत होती है। दरअसल गर्भवती महिला जो भी खाती है उससे उसकी सेहत के साथ साथ शिशु का स्वास्थ्य भी प्रभावित होता है। यही वजह है कि प्रेगनेंसी में गर्भवती महिला को पोषक तत्वों से भरपूर फलों का सेवन करने की सलाह देते हैं। इसमें से मां और शिशु दोनों की सेहत को लाभ होता है। कई लोगों के मन में यह सवाल होता है कि क्या प्रेगनेंसी में संतरा खा सकते हैं या प्रेगनेंसी में संतरा खाने से क्या फायदे होते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि प्रेगनेंसी में संतरा खाना बिल्कुल सेफ है। प्रेगनेंसी के दौरान संतरे का सेवन करना बेहद फायदेमंद होता है। संतरे में पोषक तत्वों की बात की जाए तो इसमें vitamin A, vitamin B, vitamin C, calcium, magnesium, potassium और फास्फोरस जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये सभी पोषक तत्व गर्भवती महिला और शिशु दोनों के स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान संतरे का सेवन करने से गर्भवती महिला की इम्यूनिटी मजबूत होती है, जिससे संक्रमण और बीमारी से बचाव होता है। इसके साथ ही यह शिशु के मस्तिष्क के विकास के लिए भी फायदेमंद होता है। अब बात करेंगे प्रेगनेंसी के दौरान संतरे खाने के फायदे। इम्यूनिटी मजबूत होती है, शिशु के मस्तिष्क के विकास में मददगार होता है, डिहाइड्रेशन से बचाव करता है, कब्ज की शिकायत दूर होती है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। अब बात करेंगे प्रेगनेंसी में संतरा खाने का सही समय क्या है। तो एक प्रेग्नेंट महिला को प्रतिदिन के हिसाब से 80 से 85 मिलीग्राम विटामिन सी का सेवन करना चाहिए। अगर देखा जाए तो प्रत्येक महिला की गर्भावस्था की जो स्थिति होती है वो अलग-अलग होती है, तो ऐसे में आपको अपने डॉक्टर से परामर्श जरूर लेना चाहिए। आप प्रेगनेंसी में संतरा कभी भी खा सकती हैं, आप संतरे का जूस पी सकती हैं, आप संतरे को सुबह नाश्ते के समय कर सकती हैं, दोपहर में सेब का जूस पी सकती हैं, आप इसे खाली पेट भी खा सकती हैं। दोस्तों, ये थे संतरे खाने का फायदे और स-, और संतरे खाने का सही समय। आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर ऑन करें। Thank you.